कोई भी इंसान अच्छा Manager कब है किसी सिचुएशन का? हम सब तो Manager हैं अपनी जिंदगियों के, अपनी अपनी जिंदगी को मैनेज तो कर रहे हैं ना। और मैनेज हम तभी कर पा रहे हैं, हम ये तभी कह सकते हैं जब अपनी जिंदगी से मैक्सिमम आउटपुट हम ले पाएं। और बहुत सीधी बात है कि अगर मैं अपनी जिंदगी के आउटपुट से खुश नहीं हूं, जो रिजल्ट और परिणाम मेरी जिंदगियों में आ रहे हैं मैं उससे खुश नहीं हूं, तो एक बात तो बिल्कुल पक्की है कि मेरे इनपुट में कहीं ना कहीं गड़बड़ी है। या तो इनपुट में गड़बड़ी है या इनपुट देने के तरीके में गड़बड़ी है। अब मैं अपनी जिंदगी में पिछले पांच साल से जैसे कर रहा हूं वैसे ही आगे करते रहूं, और मैं सोच रहा हूं दिवा स्वप्न, जिसको डे ड्रीमिंग कहते हैं, कि you know my life is going to be changed absolutely, some sort of transformation is going to happen and my life will be transformed. No, that, that will not happen. That will not happen. Because आप अपनी जिंदगी को जो खुराक पांच साल पहले दे रहे थे वही खुराक आज भी दे रहे हैं। और जब मैं खुराक की बात कर रहा हूं तो मैं सिर्फ यहां पढ़ाई की बात नहीं कर रहा। पढ़ाई के साथ साथ हम जिस पूरे इकोसिस्टम में रहते हैं, जिस समाज में रहते हैं, जैसा आपका वातावरण है, जिस तरह के आपके संगी साथी हैं, जिस तरह का आपका सर्कल है, जैसा माहौल है आपके आसपास, और सिर्फ पढ़ाई नहीं, जो आप सुनते हैं, जो आप देखते हैं, पढ़ते तो है ही है, ये सारी चीजें आपके दिमाग में इनपुट डाल रही हैं। तो अगर बहुत लॉजिकल और सिंपल सी बात है कि if I am not happy with the output of my life, means what? There is some sort of problem with the input of my life और processing of input of my life. तो अगर मैं वो इनपुट या वो इनपुट देने का तरीका नहीं बदलूंगा और मैं सोचूंगा नहीं नहीं मेरी जिंदगी में बाहर आने वाली है, फूल खिलने वाले हैं, तो ऐसा कभी नहीं होने वाला है। और मैं इसीलिए बार बार कह रहा हूं कि आप अपनी परफॉर्मेंस को असेस जरूर करें कि भाई मेरी इनपुट में कहां गड़बड़ हो रही है। अगर मैं कोई एग्जाम राइट कर रहा हूं और उसमें बार बार असफल हो रहा हूं तो उसके पीछे क्या कारण है, कहां पे आ, वो जो मिसिंग लिंक्स कहां पे हैं, वो कहां पे दिक्कत आ रही है। आप काम वैसे ही कर रहे हो जैसे पांच साल पहले कर रहे थे, पढ़ाई का तरीका मेरा बदल नहीं रहा, अप्रोच मैं चेंज नहीं कर रहा, और मैं सोच रहा हूं कि आउटपुट बदल जाए। नहीं, जिंदगी में ऐसे चमत्कार बिल्कुल नहीं होते। अगर आप इनपुट नहीं चेंज करेंगे तो आउटपुट में बदलाव नहीं आएगा। और ये कोई बहुत बड़ा, कोई खतरनाक, कोई रॉकेट साइंस को हम कहते हैं, it's not a rocket science, it's a common sensical stuff, right? So change your inputs, inputs बदलें, जिस तरह की खुराक आप दे रहे हैं, क्योंकि देखिए मैं वही बात टेस्ट होती है वहां पे कि आप अपने टाइम का और इंटेलिजेंस का इन्वेस्टमेंट वहां से करें जहां से आपको मैक्सिमम आउटपुट आए।